अरी सुन दी हो पाग्यवान अज सदे व्यादी चालिमी साल गिरा है अंगरेज जी विच क्या कहन दे हन इसनू मैरिज एनिवर्सरी ता मैडम जी दसो किमे मनावना है इह दिन देया शंकर जी ने बड़े प्यार नाड अपनी पतनी उर्मिला दी नैना दी गहराईयां विच चाकदे होए किहा एजी मनावना क्या है हून ता सदी उमर हो चुकी है जेकर हून साल गिरा मनावांगे ता सारे लोक हसन गे सदे पर चलो चड़ो पर एक गल दस सदे व्यानू इनने साल बीत गए तू मेरे तो कदी कोई मंग नहीं रखी अज दे खास मोके पर मैं जानना चाहूंदा हां तेरी कोई इच्छा अदूरी रह गई हो ता दसो मैं अपनी बुड़ापा पैंशन दे कुछ पैसे बचा के रखे हन मैं पूरी कोशिश करूंगा कि अपने आखरी समय तो पहला अपनी पतनी दी हर खवाईश पूरी कर सका देया शंकर जी ने कहा ता उर्म उर्मिला जी बोली एजी कैसी गल्ना कर दे हो तुसी अपने व्यादी साल गिरा दे शुब दिन पर वी कोई ऐसे मनूस शब्द अपने मूँ तो कटदा है क्या जाओ मैंनू नहीं चाहिदा तो हड़े तो कुछ वी उर्मिला जी मूँ फला के अपने गोड़े मोड के जदी दया शंकर जी अपने उसी पुराने अंदाज वीच और्मिला जी नू थोड़ा प्यार नाल छेड़े होए गुण गुणाउन लगे कोई हसीना जद रुस जान्दी है ता होर वी हसीन हो जान्दी है और्मिला जी उसी समेश रमांदे होए होली होली मुस्कराउन चलो आज दे खास मोके पर मैं तो हड़े लई तो हड़ी फेवरेट खीर बनाई है हुने लेके आउंदी हां नाल बैठ के खावांगे और्मिला जी तुरंतर सोईकार विच गई अते इक पलेट विच चंगे नाल खीर नू सजा के अपने पती दे लई लेके आई अते कहन लगी की अपने व्यादी सालगिरा दे शुब दिन पर असी सब तो पहला खीर खा के अपना मुह मिठा करांगे इनने साल हो चुके हन सड़े व्यानू अते सड़ा साथ हून तक बन्या होया है आते मैं चहूंदी हां की मर्दे दम तक इस साथ बन्या रहे आते तो हड़े तो पहला मैं पगवान दे कोल जावा उर्मिला जी आते दया शंकर जी खीर खांदे होए एक दूसरे दे नाल मिठी मिठी गला कार रहे सी आते दो में एक दूसरे नू वदाई दिन दे होए मुस्कुरा रहे सी जदी अचानक उना दी नू सारी का कार पहुँच गई आते ही सारा नजारा देखन लगी आते अपने सास आते सोहरे नू मुस्कुरां दे होए देख के उस दे तन बदन विच्च जी में अग लग रही सी गुस्से विच्च पैर पटकदे होए आई आते बोली थोड़ी जही देर दे लई बाहर क्या निकली आते मनमर्जी शुरू हो गई तुसी लोकां दी आते इही क्या खीर बनाई है मेरे तों पुछे बिना मेरी आग्या दे बिना मेरी रसोई विच्च कदम की में रख्या तुसी बुड़ा पे विच्च वी जीब दा चटोरा पन काट नहीं होया तुसी लोकां दा थोड़ी देर दे लई बच्च्च दे स्कूल क्या गई कि तुसी दोना ने ता मोज मनानी शुरू कर दिती चुपचाप अपने कमरे विच नहीं बैठया जानदा क्या तुसी लोकां तो पैर कबर विच लटके होए हन तुसी दोना दे अते मेरी पिठ पिछे पार्टी चल रही है इस उनने दे बाद देया शंकर जी तो रहा नहीं गया उना दे सबर दा बन तुट गया अते बोले नू तु शायद पुल रही है कि इस कर तेरे तो पहला सड़ा है अते असी कर विच अपनी मनमर जी नल रह सकते हैं अते जो जी चाहे उपका के खा सकते हैं तेनू इवे बोलने दा कोई हक नहीं है जदी सारी का ने बड़ी बेशर्मी नाल अपने सोहरे नू तपाक नाल जवाब दिता अते किहा कि इस तुसी लोग का दा कर नहीं है अते जेकर इस कर विच रहना है ता तो हनू मेरे हिसाब नाल ही रहना पहोवेगा नहीं ता दरवाज़ा खुलिया है तुसी लोग जा सकते हो होर वी एक पुत है तो हड़ा असी ठेका नहीं ले रख्या तुसी दोना दा जा फिर कुझ अलग तो ता नहीं दिता तुसी असी लोग का नू जो जठानी जी नू दिता है उई ता मेरे कोल है जदी दिया शंकर जी सहमी होई अवाज विच बोले नू असी ऐसा वी क्या कर दिता जो तु इनना पड़क रही है इस गल पर सारी का जोर नाल चीकी मेननू बिना पुच्छे कि में बनाई तुसी इखीर तो अनू ही पता नहीं क्या दुद किना महंगा है अते फिर पैसे क्या पेड पर उगदे हन अते जेकर खीर बनानी ही सी ता मेरे लोटने दा इंतजार नहीं कर सक दे सी थोड़ा जिहा वी सबर नहीं सी अते फिर मेननू दही वी जमानी है बच्चे वी मुड के दुद मंगन गे उन कित्थे तो आवेगा दुद सारा दुद ता तुसी लोक गटक गए हमेशा अपनी मनमर जी कर दे हो फिर उर्मिला जी बोली नू मैं ज्यादा दुद दा इस्तमाल नहीं किता थोड़े जहे दुद दी खीर बनाई है बाकी दा दुद फरीज विच्चे रख्या है इसलिए ज्यादा गुसा करने दी जरूरत नहीं है फिर सारी का बोली मा जी मैंनू पाठ पड़ाने दी कोई जरूरत नहीं है की मैंनू क्या करना चाहिदा अते क्या नहीं मैंनू तुसी बुड़्या तो पुछने दी कोई जरूरत नहीं है बस मेरी एक गल कन खोल के सुन लओ अग्ये तो मेरी अग्या दे बिना जेकर मेरी रसोई विच्च कदम भी रख्या ता तो अड़े लई ठीक नहीं होवेगा इस पर उर्मिला जी बोली नू असी अपने पुट दी कमाई खांदे हां केडा तु कमा रही है जो इनना पड़कर ही है अते जेकर थोड़ा जिहा खर्च करवी लेया ता क्या बिगड गया इनना सुन दे ही सारी का दा गुसा सत्मे आसमान पर पहुँच गया उसी समय सारी का दी मा शांती देवी उठे पहुँच गई उना ने दर्वाज्जे तो ही अपनी बेटी दे चीखंगे दी अवाज सुन ली इसलई उठे ही दर्वाज्जे दी आड़ विच खड़ी हो गई अते उत्ते ही खड़े खड़े सारा नजारा देखन लगी उना ने देख्या की सारी का ने चाट अपने सास सोरे दे हाथ तो खीर दी कटोरी खो के हेठा जुट दिती अते बोली कर मेरा है अते मैं इस कर दी माल की नहां अते तो अड़ा पुट उह पहला होया करदा सी हुन उह मेरा पती है अते पती दी हर चीज पर सब तो पहला उस दी पतनी दा हक हुन दा है ना की उस दे बुड़े मा बाप दा उन जैसा मैच कहूंगी ओही सब तो अनू करना होवेगा अपनी मनमर्जी चलाने दी कोई जरूरत नहीं है एह जा कहन दे होए सारी का गुसे विच तमक दे होए अपने कमरे विच चली गई उर्मिला जी अते देयाशंकर जी दी अखां पर आई अते होँ अपनी किस्मत पर रोन लगे उर्मिला जी अते देयाशंकर जी दे दो पुत सी वड़ा पुत रवी अते छोटा पुत दिनेश उना दे कर दी आर्थिक स्तीती ज्यादा चंगी नहीं सी प्रंतु फिर वी उना ने अपने दोवे पुत्तानू दिन रात इक करके मेहनत मजदूरी करके चंगे स्कूल विच पड़ाया अते पड़ लिख के वड़ा पुत्ता डाक्टर बन गया अते छोटा पुत्त दिनेश आर्मी विच परती हो गया दोवे माता पिता अपने बच्चियां दी तरक्की देख के बहुत खुश सी उना ने अपना पुरा जीवन अपने बच्चियां पर खर्च कर दिता दोवे ही पुत्ताने प्रेम विहा करवाया सी वड़ा पुत ता अपनी पतनी नू लेके विदेश चला गया अते उत्ते ही डक्तरी करन लगा जदकी छोटा पुत दिनेश आर्मी विच्च अफसर सी ता उँ अपनी ड्यूटी पर रहन दा सी और मिला जी अते देया शंकर जी अपनी छोटी नू सारी का दे कोल रहन दे सी दिनेश अपने माता पिता नाल बहुत प्यार करदा सी जदकी उना दे वड़े पुत रवी नू उना दी कुझ परवा नहीं सी ओ सिरफ अपनी गरस्ती विच्च ही राम गया सी अते विदेश विच्च रहन दा सी सारी का नू इसी गल दा गुसा रहन दा सी की उह बुड़े बुड़ी दी देख पाल इकल्ली ही क्यों करे इसलई उह अपने सास सहोरे नू तांग कर दी रहन दी देया शंकर जी दी अखा तो अज हंजू बह निकले उह खुद नू कोसन लगगे की उना ने अपने बुड़ापे दे लई कुझ बचा के क्यों नहीं रख्या क्यों उना ने अपने पुत्ता दी पड़ाई दे लई अपना कर तक वेच दिता अते खुद कंगाल हो के इस कगार पर आ पहुंचे की पुत्त नू दे टुकड़या पर पलना पै रहा है दोमे बजुरग इन्नी गला सोच ही रहे सी की जदी सारी का अपने कमरे तो बाहर निकल के आउंदी है अते चीकदे होए अपने सास सोरे नू बत्मीजी नाल कहन लगी हुणे तक तुसी दोनो इत्थे बैठे हो इन्ना वी नहीं समझ वीच आउंदा की फर्ष पर गंदगी पई होई है ता कट तो कट साफ ही कर दवो चलो सासु मा उठो अते जल्दी नाल फर्ष पर पई होई सारी खीर साफ करो बड़े आये सालगीरा मनावन वाले इन्नी उमर हो गई अते इस बुड़ा पे विच्च वी इन्ना दोनना नू रमास ही सुझ रहा है सारी का दे चीकने दी अवाज सून के बजूर्ग दपत्ती डर गई अते बिचारी उर्मिला जी ने अखा विच्च हंजू लई फर्ष नू साफ कीता अते पोच्चा लगाया अते अपने कमरे विच्च जा के हंजू वहाउन लगी अते इदर बाहर दरवाज्य दी आड विच्च खडी सारी का दी मा शांती जी इस अब देख के अंदर तक हि गई सी अते उल्टे पेरा नाल अपने कर वापिस लोट गई कर आ के अपने कर दे बरांडे विच्च कुरसी पर तम नाल बैठ गई हैरानी नाल उना दी अखा पथरा आ गई उलगातार इक ही दिशा विच्च शुन्य बुद्ध तरीके नाल देख दी जा रही सी जदी उन सीमरन जो अपनी सास दा पूरा सनमान कर दी सी अते बहुत ख्याल रख दी सी अपनी सासु मानू परिशान देख के पुच्छ लगी क्या होया मा जी तुसी ता पैन दे सुसुराल गई सी ना उठीक ता है ना कुछ होया है क्या तुसी बहुत दुखी लग रही हो शान्ती जी अते उना दी नू सिमरन दी गल सुन के शान्ती जी दा पुत परतीक भी उत्थे आ गया अते बोलिया क्या गल हो गई मा तुसी परिशान क्यूं हो जदी शान्ती जी पावुक गले नाल बोली बेटा मैं आते तेरे पिता जी ने तात उसी दोनानू चंगी सिख्या आते चंगे संसकार दिते सी प्रन्तू ना जाने फिर सारी का ने साड़े संसकारानू क्यों शर्मिन्दा कर दिता साड़ी परवरिश विच्चता कोई कमी नहीं सी फिर क्यूं असी उसनू इंसानियत दा पाठ ना पड़ा सके ऐसा कहन्दे कहन्दे बेचारी शांती जी दी अखा पर आई दोस्तो मा बापनू अपनी बेटी पर बहुत गरव रहंदा है अते हूँ चाउंदे हन की उना दी बेटी जित्ते वी जावे उना दा सिर उच्चा रखे उना दे संसकारा नू शर्मिंदा ना करे परंतु जेकर उना ही माता पिता नू अपनी बेटी दी इह हरकता देखन नू मिल दी हनता उना नू किन्ना दुख हुंदा है इह सिरफ उही जान दे हन आज उही सब शांती जी पर बीत रहा सी उह बहुत दुखी सी अंदर ही अंदर अपनी बेटी दा वेवार उना दे दिल नू कचोटता जा रहा सी उना ने अपने पुत नू नू किहा कि अज जद मैं सारी का देकर पहुंची ता मैं देख्या कि उह अपने बुड़े सास सोरे दे नाल जानवरा तो वी बत्तर सलूक कर रही सी इस उनके प्रतीक गुसे विच्च आया अते बोलिया ता मा तुसी उसनू कुझ किहा क्यों नहीं तो अनू उसनू चिड़कना चाहिदा सी इस पर शांती जी बोली पुत मैंनू कुझ समझ नहीं आ रहा सी ओ इस तरह दा वहवार कार रही सी की मैंनू उसनू अपनी बेटी कहन्दे होए वी शरम आ रही सी मेरी हिम्मत तक ना होई की उस दे कोल जावा उस दे सास ससुर इन्ने पले इनसान हन मैं उना दे सामने अपना चेहरा की में दिखाऊंदी उना नाल नजरा की में मिलांदी ताही ता मैं बाहर तो ही वापिस मुड़ाई फिर शांती जी बोली जो गल मैं तेनू कहन जा रही हां उगल सुन के तू दुखी ना होना मैंनू लगदा है की सानू सारी का नाल अपना रिष्टा खतम कर लेना चाहिदा अपनी मा दे मूतों इशब्द सुन के परतीक हैरान रहे गया जदी सिमरन अपनी सासू मा नू टोकदे होए कहन लगी नहीं मा जी तुसी ऐसा सोच भी कि में सकदी हो आखिर उत वड़ी बेटी है अते जेकर अलाद अपने रस्ते तो पटक जन्दी है ता उसनू सही रास्ते पर ले के आवना मा बापदा कम हुंदा है रिष्टा तोड़ने नाल किसी दे वहवार विच बदलाव नहीं आवंदा जदी शांती जी कहन लगी अज मैं बहुत ही लाचार महसूस कर रही हा मैं आते तेरे पिता जी ने अपनी बेटी सारी का नू दुनिया दी सारी खुशियां दिती साब कुझ दित्ता पर उसनू एक चंगा इनसान तक नहीं बना सके जदी सिमरन ने अपनी सासू मा नू संभालिया आते किहा मा जी ही सब छड़ो इस वक्त तुटने दा नहीं है तो अनू खुद नू संभालना होवेगा कुझ दिन बाद रखडी दा तिहार आ रहा है अते पैन इत्ते आवेगी अग्गे मैं सब संभाल लूँगी मैं जान दी हां की अग्गे क्या करना है तुसी चिंता ना करो अपनी नू दी हिम्मत परी अते उमीद परी गल्ला सुन के शान्ती जी नू बहुत चंगा लगगा उना नू कुझ राहत महसूस होई ता उह बोली ठीक है नू मैं जान दी हां की तू सब कुझ संभाल लेवेंगी मैं नू तेरे पर विश्वाश है रखडी दे तिहार तो पहला ही सारी का हमेशा दी तरा उस दी त्यारी विच जूट गई अते अपने पाई दे लई रखडियां अते मिठाईयां खरीद के ले आई अपने माईक के जाने दे बारे विच सोच सोच के मन ही मन बड़ी खुछ सी रखडी दे तिहार पर खुशी-खुशी माईक के पहुच गई अउन्दे ही अपने पाई अते पाबी नाड मिली उस दी नजरा अपनी माँ नू लब रही सी पर माँ किते नजर नहीं आ रही सी आ गई दी तुसी आओ बैठो मैं तो अड़े लई कुझ खाने नू लेके आउन्दी हाँ सीमरन ने केहा फिर सारी का बोली नहीं पाबी इस दी कोई जरूरत नहीं है तुसी बास इही दस्तो की माँ किते है सारी का दी गल सुन के सीमरन ने बड़ी ही बेरुखी नाल केहा अरे होगी इत्थे किते मैंनू क्या पता मैं कोई उना दे अग्गे पिछे थोड़ी ना कुम दी रहंदी हाँ मैंनू कर दे होर वी काम करने हुंदे हन अपनी पबीदी गल सुन के सारी का हैरान रह गई जदी प्रतीक बोलिया अरे सारी का तुँ आ गई किवे है तुँ जिज्जा जी किवे हन उता ठीक हन अगले महिने आउन गे पर मा किते नजर नहीं आ रही किते है उँ सारी का ने फिर तो उई प्रशन किता परेशान हो के सारी का खुद ही सोफेतों उटके चारो तरफ कार विच्च अवाज लगांदी होई अपनी मानू लबन लग दी है मा मा किते हो तुसी देखो तो अड़ी सारी का आई है सारी का दा अपनी मा नल बहुत लगाव सी परंतु शांती जी कुछ नहीं बोली जदी सारी का दी नजर बातरूम दे कोल गई उसने देख्या कि उस दी मा बदहवास बातरूम दे बाहर पई है उह दोड के उना दे कोल चली गई मा तो हनू इह क्या हो गया तुसी ऐसी हालत विच्च इथे क्यूं पई हो जदी सारी का ने अपने पाई पाबी नू अवाज लगाई अते बोली तुसी लोका ने मेरी मा नू इथे क्यूं रख्या है सारी का रोंदे होए पुच्छन लगी इस पर सिमरन ने जवाब दिता अरे दी तुसी इस बुड़ी नू छड़ो हर वक्त चटोरापन करदी रहंदी है इसलई पेट खराब हो गया अते कल तो पूरा कमरा बदबून अल पर दिता सी इस बातरूम दे बाहर रख दिता है मैं उन ज्यादा परिशान्नी नहीं करेगी अपनी पबी दी गल्ला सुन के सारी का ने गुसे नाल किया पर पबी जेकर मा ने अपनी पसांद दा कुछ खावी लेया ता क्या हो गया बुड़ा पे विच्छ खाने दा मन नहीं करदा क्या त सारी का अपनी मा नू चुक के साहरा दिन्दे होए उना दे कमरे विच ले जान्दी है परंतु उस दी पबी सिमरन उना नू बिस्तर तों वी नीचे उतार दिन्दी है अते फर्ष पर लिटा दिन्दी है इही कहन्दे होए कि इह बुड़ी सारा बिस्तर गिल्ला कर देवे इस पर सारी का दी अख्खा तो हंजू बह निकले अते चिकन लगी पाई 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 भी तुसी दो में ता ऐसे नहीं सी तुसी लोका नू हो क्या गिया है फिर सिमरन ने कहा दीदी तुसी साड़े मामले विच ना ही बोलो ता ठीक है यही हुन तो अड़ा कर नहीं है यह मेर मेरा कर है पती देकर पर सब तो पहला हक उस दी पतनी दा हुंदा है मैं जैसा चाहूंगी वैसा ही करूंगी तुसी इस कर दी महमान हो अते मैं इस कर दी माल की नहां जदी सारी का गुस्से विच बोली पाभी तो अड़ी हिमत की में होई मैंनू महमान कहने दी मैं इस कर द बेटी हां अते मेरा वी इसकर पर हक है आखिर तुसी लोग का नू हो क्या गया है तुसी लोग इक इंसान हो के दूसरे इंसान दे नाल इनना बुरा वहवार कीवे कर सकते हो अरे कट तो कट बुड़ा पे विच उना दी उमर दा ता लिहाज करो अते पाई तुवी अपनी पत्नी दा ही साथ दे रहा है ओ मेरी मा दे नाल किन्ना बुरा वहवार कर रही है किन्ने बुरे तरीके नाल पेश आ रही है अते तो अन्नू कोई फरक ही नहीं पेंदा तुसी अपनी पत्नी दे गुलाम हो गए अते पबी तुसी जेकर तुसी इसकर दी माल किन्न हो ताही कर मेरी मा दे बेटे दावी है तुसी इस सब किमे पूल गई जदी अपनी बेटी दी गल्ला नू सुन के शांती जी नू बहुत गुसा आया उसी समय उठके बैठ गई अते जब देखके सारी का दे पैरा थल्लों जमीन खिसक गई थपड़ नाल लाल होए अपने गल पर हात रखके सारी का गुसे नाल खड़ी हो गई इस अब क्या है मा जदी शांती जी गुसे विच बोली तु चूप ही रह सारी का तेरे मू तो ऐसी गल्ला शोबा नहीं दिन्द ynह रांता इवे हो के खड़ी हो जीवे तेन्नू कुझ पता ही नहीं जिस इनसान दी तु पतनी है उस इनसान दे मा बाप दे नाल जानी की अपने सास सहरे दे नाल तु जिस लहजे विच पेश आउंदी है उना नू दुखी कर दी है परिशान कर दी है जेकर उपने अध्याद दा कुछ खाना चाहें ता तू उना दे हाथ तो खो के सिट दिन्दी हैं। पता हन बेशरम कुडी जद तू अपने सास सोरे नू चिड़क रही सी। मैं दरवाज्य दी ओट विच खड़ी होई सब कुछ सुन रही सी। मैं ता उस दिन ही तेरे नाल सारे रिष्टे नाते तोड़ना चाहूं दी सी। परंतू तेरी पाबी ने मेंनू समझाया ता मैं संबल गई। अते मैं तेरे नाल रिष्टा नहीं तोड़या। इस सुन के सारी का जमीन पर बैठ गई अते सोच विच पै गई। फिर शांती जी बोली सारी का असी ता तेरे सारे शोंक पूरे कीते सी। तेनू चंगे संसकार दिते सी। अते जिस आदमी दी तू पतनी हैं उसी दे मा बापदा तिरसकार कर रही हैं। जिस आदमी दे पैसे अनाल तू एश कर दी हैं उसी दे जनमदाता नू चिड़क दी हैं। उना दी बेजती कर दी हैं। क्या मैं आते तेरे पिता ने तेनू एही संसकार दिते सी। जरा सोच तेरे स्वर्गवासी पिता जद तेनू एह जा वहवार कर दे देख दे होंगे ता उना दी आतमा नू क्या शांती मिल दी होगी। जेकर तेरे पती नू तेरे किते गए वहवार दे बारे विच पता चल्या ता उस पर क्या बितेगी। क्या उसनू चंगा लगेगा। की तू उस दे बुड़े मा बापनू इनना दुख दिन्दी हैं। क्या उसनू ते नू कदी माफ कर पावेगा।issant तेरे नाल अपना रिस्ता ही खतम कर देवेगा। क्या आज तो पहला कदी तू अपनी पबी नू मेरा तिरसकार कर दे होए देख्या है। तू देख्या हैं। की तेरी पाबी मेरा किना सनमान कर दी है मैंनू पगवान दी तरह पूज दी है किनी संसकारी है उहू दिन रात मेरी सेवा कर दी है अते आज तक उसने कदी उच्ची अवाज विच्च मेरे नाल गल तक नहीं कीती हमेशा मम्मी जी मम्मी जी कह के मेरे अगे पिछे कुमधी रहन दी है अते बेटी तू ऐसी कि में बन गई कद तो तू इन्नी खुदगर्ज हो गई इन्ना सुन्दे ही सारी का फुट फुट के रोन लगी अते अपनी मा तो माफी मंगल लगी मा मेरे तो बहुत बड़ी गलती हो गई मैं सिरफ एही सोच रही सी की मेरा रिष्टा सिरफ मेरे पती दे नाल है अते मेरे सास सोरे तांदोना दे हिस्से विच आउने चाही दे पर जेठ जी उनानू मेरे कोल छट के चले गए इस गल पर मेंनू गुसा आउंदा सी की मैं इकले ही उनानू क्यूं रखा हक ता दोना दा बराबर है इस पर सारी का दी मा शांती जी उसनों समझान दे होए कहन दी हन की बेटी उना दी करनी ता उना दे नाल है पर तेरी करनी तेरे नाल है जेकर उन तेरे सास सोरे नू नहीं रखना चाऊंदे ता उना दी गलती है पर तू क्यों पाप दी पागीधर बन रही है जेकर तू भी ऐसा करेंगी ता उना विच अते तेरे विच फर्क क्या रह जावेगा तू ही सोच बेटा मा दी गल सुन के सारी का अपनी मा आते अपने पाई पाबी तो माफी मंग दी है उसनू आज अपनी गलती दा एहसास हो जान्दा है अते वापिस अपने ससुराल आ जान्दी है आउंदे ही उ अपने सास सोरे दे पैरा विच गिर जान्दी है अते अग्ये तो मैं ऐसा सलूक कदी नहीं करूंगी। सारी का दे सास ससुर उसनू माफ कर दिन्दे हन। अते कहन दे हन। नू तेनू पता है कि माँ बापनू बड़ पे विच्च सब तो ज्यादा। उना दे बच्चें दी जरूरत हुंदी है। सानू तेरे तो कुझ नहीं चाहिदा। बस असी ता इनना ही कहन दे हां कि तू सड्डे नाल प्यार नाल बोल लेया कर। सड्डे लई ओई सब तो बड़ी गल है। इगल सुन के सारी का हंजू पूँजदे होए कहन लगी। मा प्यार नाल गल करना ही नहीं। मैं तो हनू प्यार नाल खाना भी खिलाऊंगी। ऐसा कहन दे होए उ तुरंतर सोईकार विच चली जान दी है। अते फटा फट सवादिष्ट खीर बना के ले अंदी है। अते कहन दी है लवो मा पिता जी तुसी दोनों आज मेरे हाथ तो खीर खाओ। इस अब देख के उर्मिला जी अते देयाशंकर जी दी अखा विच हन जू आज आन देहन। ओ अपनी नू नू टेरो आशिरवाद दिल देहन। ता दोस्तों सा नू हमेशा अपने माता पिता दी सेवा करनी चाहिदी है। श्टोरी के वे लगगी लाइक कमेंट करके जरूर दसे हो जी ता अनुवाद जी।